पृथ्वी का अंतिम छोर, यह सवाल तो हर किसी के मन में कभी न कभी जरूर उठता होगा, क्योंकि जब हम किसी तालाब, नदी या समुद्र के पास जाते हैं तो हमें उसका एक निश्चित किनारा मिल जाता है। तब हम कल्पना करते हैं कि क्या अगर हम ऐसे ही चलते जाएं तो एक दिन पृथ्वी के अंतिम छोर पर पहुंच पाएंगे। यह सवाल जितना आसान है, इसका उत्तर उतना ही बेहद मुश्किल है। तो अब इस प्रश्न को यहीं पर रखते हैं और पहले पृथ्वी के संरचना को समझ लेते हैं, क्योंकि इसकी संरचना में ही हमारे प्रश्न का उत्तर छिपा हुआ है। तो दोस्तों, हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं और पृथ्वी सूर्य से तीसरा ग्रह है, जिस पर हरे भरे पेड़ पौधे, जल, पहाड़ और वायुमंडल मौजूद है। इस पर गुरुत्वाकर्षण बल भी कार्य करता है। यही सब कारण है कि पूरे ब्रह्मांड में पृथ्वी ही एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन संभव है। पृथ्वी का आकार लगभग गोल है और ये जो इसका ऊपरी परत दिख रहा है, इसके ऊपर ही हम सब लोग रहते हैं। पृथ्वी पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल बहुत अधिक है। यही कारण है कि पृथ्वी के सतह पर ही हम सब लोग चिपके रहते हैं और किसी दूसरी ग्रह पर नहीं जा पाते। अगर आप कभी पृथ्वी का अंतिम छोर ढूंढने के लिए निकलते हैं तो पृथ्वी का आकार गोल होने के कारण एक समय ऐसा आएगा जब आप जहां से निकले थे वहीं पर आ जाएंगे और आपको अंतिम छोर नहीं मिलेगा और पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल लगने के कारण दूसरे ग्रह पर जा भी नहीं सकते। अब इसको एक उदाहरण से समझते हैं। एक फुटबॉल लीजिए और उसको हवा में रोक दीजिए। अब उस पर एक चूहा बैठा दीजिए। क्या चूहा कभी बॉल के अंतिम छोर पर पहुंच पाएगा? तो आप नोटिस करेंगे कि चूहा फुटबॉल के चारों तरफ गोल गोल घूमता रहेगा और उसको कोई अंतिम छोर नहीं मिलेगा। सेम यही कंडीशन हमारे साथ पृथ्वी पर भी लागू होता है कि हम पृथ्वी का अंतिम छोर पाने के चक्कर में गोल गोल घूमते रहते हैं और कभी पृथ्वी का अंतिम छोर मिलता ही नहीं है। लेकिन फुटबॉल वाले उदाहरण पर एक बात हो सकती है कि चूहा फुटबॉल से नीचे गिर सकता है क्योंकि बॉल पर कोई गुरुत्वाकर्षण बल नहीं लगता है, लेकिन पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल लगता है जिसके कारण हम सब इस पर टिके हुए हैं। तो अब आपको इस जानकारी से पृथ्वी का अंतिम छोर मिल गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें।